नमस्कार साथियों, आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। आज हम चर्चा करेंगे कि अभी यूपीपीसीएस का एग्जाम जो 14 मई को प्रस्तावित है और 100% जो है 14 मई को एग्जाम हो रहा है। I think 3-4 मई के आसपास एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे। तो जो उठापटक हो रही है दिमागों के विचारों की क्रांति की, हाँ एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा नहीं होगा, कब होगा, ये सबको खत्म करके अपनी पढ़ाई पर फोकस करिएगा, क्योंकि बहुत जो लास्ट का समय होता है बड़ा बहुमूल्य समय होता है। चर्चा करेंगे कि लास्ट टाइम जो 20 दिन बचे हुए हैं इसमें आपको क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए, इस पर हम डिस्कशन करेंगे, राइट। तो आइएगा जर्नी को करते हैं स्टार्ट। ये बड़ा डाउट का विषय बना हुआ है कि अब हमारे पास बहुत ऐसा समय बचा है कि घबराहट भी पैदा होनी स्टार्टिंग हो चुकी है, अपने ऊपर जो कॉन्फिडेंस है वो लूज हो रहा है, तो कैसे इसको रेडी करें। तो पहली बात निकल के आती है कि लास्ट टाइम में हमें क्या करना चाहिए, तो आज हम डिस्कशन करेंगे। पहली बात अगर देखा जाए यहाँ पे, ये पहला पॉइंट बनता है current affairs अभी आपने रेडी किया है नहीं किया है, कंप्लीट है तो क्या करना है, इनकम्प्लीट है तो क्या करना है, इस पे हम डिस्कशन करेंगे। एंड आफ्टर that हम डिस्कशन करेंगे रिवीजन अब क्या करें, सब्जेक्ट वाइज करें, टॉपिक वाइज करें, या फिर किसी किताब से करें, या नोट से करें, मार्केट से परचेज करें, खुद के नोट्सों से करें, कैसे करें, सारी बातें जानेंगे आज वीडियो के अंतर्गत। साथ में जानेंगे कि टेस्ट जो है अभी हाल ही में अब टेस्ट लगाएं, कैसे लगाएं, कब तक लगाएं, टेस्ट में नंबर कम आ रहे हैं तो कैसे करना चाहिए, टेस्ट में नंबर आने के कौन कौन से कारण हैं, या टेस्ट में नंबर इंक्रीज कैसे कर सकते हैं, अच्छे नंबर गेन कैसे कर सकते हैं, या हमारा जो है टेस्ट में कितने नंबर आना चाहिए और यूपीपीसीएस क्वालिफाई करने के लिए हमें कितने का टारगेट सेट करना चाहिए। तो आज हम इस पर डिस्कशन करेंगे। लास्ट जो csat का फोबिया है, जो दिमाग में डर बैठा हुआ है कि हमारा csat 33% भी क्वालिफाई नहीं हो पाएगा, तो ये जो घबराहट पैदा हो रही है इसको दूर कैसे करेंगे, ये चार पांच बिंदुओं पर आज चर्चा करेंगे। तो आइए पहले बात करते हैं current affairs के बारे में, राइट। तो अगर आप लोगों ने current affairs पढ़ने वाले विद्यार्थी जो होते हैं तीन प्रकार के प्राणी होते हैं, राइट। एक वो लोग जो यहां पे डे बाय डे रेडी करते हैं, एक वो लोग जो वीक बाय वीक रेडी करते हैं, एक वो लोग जो मंथली रेडी करते हैं, एक वो लोग ध्यान रखना जो ईयरली रेडी करते हैं। तो I think मुझे लगता है कि जिसने डे बाय डे किया होगा वो भी ईयरली रेडी कर रहा होगा, जिसने वीक किया होगा वो भी रेडी कर रहा होगा, जिसने मंथ किया वो भी रेडी कर रहा होगा। लेकिन अब हमारे सामने चुनौती ये बन जाती है कि लास्ट एक महीने current affairs को रेडी कैसे करें। तो समझने का ये प्रयास करें। अब अब आपके लिए वन ईयर का current affairs बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। अब वन ईयर में अगर देखा जाए तो तीन पार्ट में कन्वर्ट कर लीजिएगा। एग्जाम अप्रैल मई में है तो मई से लेकर मई तक का हमें पढ़ना है, तो यानी मई से लेकर मई तक का पढ़ना है, तो मई से लेकर मई तक का मतलब बारह महीने का हमें current affairs पढ़ना है। तो स्टार्टिंग के तीन महीने क्या है, तीन से चार महीने, जून जुलाई अगस्त सितंबर, इनको थोड़ा सा निकाल दीजिएगा। यहां से मात्र मात्र दस से पंद्रह परसेंट current affairs पूछा जाएगा। और लास्ट मोमेंट जो यहाँ अप्रैल और मई है इसको दो महीने निकाल दीजिएगा, अप्रैल का आएगा भी दस से बारह परसेंट। लेकिन जो सबसे इनिशियल जो बहुत आवश्यक है आपको वो कौन सा बनेगा, वो दिसंबर बनेगा।
जनवरी बनेगा, फरवरी बनेगा और ये मार्च। ये चार महीने ऐसे हैं कि इनको घोट के पी जाइएगा। इसका मतलब ये रहा कि current affairs आपको बहुत जबरदस्त तरीके से यहां से क्वेश्चन पूछेगा। रही बात current affairs से लगभग कहा जाए तो 30 से 35 प्रश्न आएंगे, तो यानी 150 प्रश्नों में से जहां 30 से 35 प्रश्न आ रहे हो तो अच्छी खासी 20 से 25 परसेंट की भूमिका current affairs से ही आ जाती है। अब जिन बच्चों ने मंथली रेडी किया, वीकली रेडी किया, कैसे भी रेडी किया, उनके लिए चुनौती बन जाती कि लास्ट मोमेंट पे अपनी चीजों को रेडी करें। तो उसके लिए एक ही रास्ता मैं आपको दूंगा। अभी मार्केट में आई दृष्टि जो आई है, जिसपे आंख बनी होती है, वो आ चुकी है, दिखेगा आई दृष्टि आ चुकी है, आप इसको परचेज कर लीजिएगा। ये हिंदी में भी है और ये इंग्लिश में भी है, राइट। नहीं है तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मैं भेज दूंगा, नीचे लिंक दिया गया है, आप वहां ज्वाइन हो जाइएगा। इसके साथ ई दृष्टि के साथ आप क्या करें, घटना सार को लगा लीजिएगा। ये क्या है, मन ईयरली है। इसके अलावा कुछ बहुत सारे बच्चे गलती ये कर रहे होंगे कि यूट्यूब पे जाके बहुत सारे आजकल यूट्यूबर जो हैं ये आई दृष्टि को ही एनालाइज करा रहे हैं, घटना सार को एनालाइज करा रहे हैं। यार सोचो यार, वहां से डेढ़ दो सौ पेज की वो मैगजीन है, एक साल का डाटा दिया गया है, अगर 12 महीने का डाटा निकालेंगे तीन सौ पैंसठ दिन हो जाते हैं। तीन सौ पैंसठ दिन को वहां पर उन लोगों ने डेढ़ सौ दो सौ वर्डों पेजों में इन्वॉल्व किया गया है, तो अपने आप में सारे टॉपिक ही इन्वॉल्व इंपॉर्टेंट है वो। तो उनको ना तो किसी यूट्यूब से पढ़ना है, नहीं ध्यान रखना किसी पीडीएफ से पढ़ना है, ना ही किसी के ध्यान रखना सजेशन से पढ़ना है। आप इसको आई दृष्टि को घटना सार को मिला के आप कंपाइलेशन पढ़ लीजिएगा। जैसे राष्ट्रीय खबरें इसकी पढ़ेंगे तो राष्ट्रीय खबरें इसकी पढ़ लीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय इसकी पढ़ेंगे अंतर्राष्ट्रीय इसकी पढ़ लीजिएगा, यहां पे संक्षिप्त इनकी पढ़ेंगे संक्षिप्त इसकी पढ़ लीजिएगा, खेल इसका पढ़ेंगे खेल इसका पढ़ लीजिएगा। उससे क्या होगा, उससे कुछ टॉपिक अगर इधर नहीं है, कुछ टॉपिक इधर होंगे, कुछ टॉपिक इधर होंगे, दोनों मिलके क्या होगा, आपका current affairs रेडी हो जाएगा। इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं सिर्फ और सिर्फ current affairs में आप कुछ भी फॉलो मत करिएगा, ओनली आई दृष्टि और घटना चक्र को फॉलो कर लीजिएगा। 70 से लेकर 75 परसेंट current affairs के यहां से बन जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये क्या अपने आप में इंपॉर्टेंट है। बाकी अब मार्केट में जो भी भूचाला रखा है, लो 500 क्वेश्चन ब्रह्मास्त्र, लो यहां पे अर्जुन, लो ये महाभारत, उनको वही रहने दो, महाभारत नहीं करना तुम्हें अपनी जिंदगी में, इसलिए इनको फॉलो मत करिएगा। ओनली यहां पे current affairs को पढ़ना है। दूसरी बात, बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि यहां पर इसको एक साथ लेके बैठते हैं और दो दिन में खत्म कर लेंगे। ऐसा नहीं करना, सबसे बड़ी गलती आप यही करोगे। हमें रीडिंग नहीं करनी है, रिकॉल करना है। हमें टॉपिक को ध्यान रखना, पढ़ना नहीं है, हमें दिमाग में स्टोर करना है, एग्जाम में जाके वहां टिक करना है। इसलिए गलती कभी ना करें। पर डे उसको दो से तीन घंटे दीजिएगा, अब वो चार दिन में खत्म हो जाएगी, पांच दिन में आराम से खत्म हो जाएगी। उसके बाद उसको दो से तीन बार रिविजन में कन्वर्ट कर दीजिएगा। ये गलती नहीं करना कि एक साथ लेके बैठे हो सब कुछ खत्म कर डाला, खत्म नहीं करना, दिमाग में स्टोर करना है। इसलिए ये गलती बिल्कुल भी ना करें। current affairs के लिए दृष्टि को टाइमिंग दीजिएगा, उसके साथ बाकी सब्जेक्ट भी लेके चलिएगा, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। तो यहां पे अगर मैं कहूं, अगर मान लीजिएगा आई दृष्टि को तुमने पढ़ लिया है, तो यहां पर देखा जाए दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, तीन चार महीने का कंटेंट यहां से भी रेडी कर लीजिएगा जो ज्यादा एग्जाम में आने वाला है। तो ये current affairs में सिर्फ इतना करिएगा, बाकी कुछ मत करिएगा, मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूं।
नहीं तो छोटी छोटी गलती आपको असफल कर सकती है या आपका परिणाम हो जाएगा, राइट। अब बात करते हैं यहां से कि अगला पॉइंट जो हमारे पास है कि हमारे पास टारगेट क्या होना चाहिए। सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि एग्जाम में हमें क्या करना है, यहाँ पे 90 से 100 के बीच में सेट करना टारगेट कि मुझे इतने प्रश्न होने चाहिए। अब इतने प्रश्न करने के लिए तुम्हें कितना प्रश्न करना पड़ेगा भाई, 150 प्रश्न एग्जाम में आएंगे। अब 150 प्रश्नों में से कितना यहाँ पे देखा जाए, कितना तुम्हें सही करना पड़ेगा, गलत करना पड़ेगा, तो ये मान के चले कि 130 प्लस के आसपास तुम्हें यहाँ पे टिक करना ही पड़ेगा। कोई विद्वान ये बोले कि भैया मैं तो 100 क्वेश्चन करूंगा और 100 ही सही करके आऊंगा, उससे बड़ा मूर्ख इस संसार में पैदा नहीं हुआ, ध्यान रखिएगा। इसीलिए तुम्हें यहाँ पे 130 के अराउंड क्वेश्चन करने, जहां पर 4-5 क्वेश्चन आयोग गलत करता है वो भी यहां से डिडक्ट हो जाएंगे। उसके बाद 120 125 क्वेश्चन बचेंगे। मान लो अगर 110 भी तुम्हारे सही होते हैं, 105 भी सही होते हैं आपके, तो 20-25 क्वेश्चन जो गलत हो रहे हैं वो कटकटा के आपके 95 से ऊपर बैठ जाएंगे। और 95 से ऊपर किसी कीमत पे मेरिट नहीं जाएगी, मैं चैलेंज करता हूं, राइट। इसके लिए तुम्हें यहाँ पे अब अपनी प्राथमिकताओं में चीजें देनी पड़ेंगी कि मुझे किसको प्राथमिकताओं में लेना है। जैसे हिस्ट्री में 20 से 25 प्रश्न आते हैं, अगर यहाँ इसको एंशिएंट में, मिडाइवल में, मॉडर्न में कन्वर्ट करेंगे तो यहां से ज्यादा आते हैं। तो अब तुम्हें रिवीजन किसका करना पड़ेगा, बोलो मॉडर्न का करना है। मेडाइवल एंशिएंट को इतना ध्यान नहीं देना है। देना है तो कुछ मेन मेन टॉपिक, जैन धर्म पे, बौद्ध धर्म पे, मुगल काल पे, है ना, अकबर पे, मुगल में भी, तो ये कुछ ऐसे ध्यान देखने हैं जो इंपोर्टेंट टॉपिक बन जाते हैं, राइट। एंड साइंस में अगर देखा जाए तो साइंस में physics, chemistry, bio, science, technology part बन जाता है, लेकिन इस पर ध्यान किसको देना है, तो यहाँ टारगेट सेट करने के लिए आप मान के चलो कि 10 से 15 प्रश्न यहाँ सही कर लो, उसके बाद बीस, 25 से 30 प्रश्न आएंगे तो 15 से लेकर 20 प्रश्न के आसपास यहाँ सही कर लो। पॉलिटी में अगर यहाँ 20 से 22 प्रश्न है, पॉलिटी एक ऐसा विषय बन जाता है जहां पर अगर आपको पता है तो सही क्वेश्चन कर सकते हो, इसलिए यहाँ पे 16 से लेकर 17 प्रश्न यहाँ सही करने चाहिए। अगर इकोनॉमी की बात करेंगे तो यहाँ इकोनॉमी 10 से 12 प्रश्न आएंगे तो 7 से 8 प्रश्न आपको यहाँ सही करना पड़ेगा। ज्योग्राफी की बात करेंगे तो दस, 10 से लेकर 12 प्रश्न यहाँ सही करना पड़ेगा। अगर इन्वायरमेंटल की बात करेंगे तो आठ से लेकर, आठ से लेकर 8-9 के आसपास यहाँ सही करना पड़ेगा। यूपी स्पेशल की इस बार क्या होगी, महत्ता बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि यूपी स्पेशल जो हमारा सब्जेक्ट मेंस में पेपर नंबर 5, पेपर नंबर 6 बढ़ चुका, तो इसलिए यूपी स्पेशल ज्यादा पूछ सकता है, इसलिए इसको इग्नोर नहीं मानना है कि यहां भी 4 से 5 प्रश्न आपके सही होने चाहिए, राइट। सेंसेस भी लगातार वो 2 से 3 प्रश्न देता रहता है, इसलिए यहां भी आपका कम से कम 2 से 3 प्रश्न जो दिए गए हैं सेंसेस, तो यानी 1 से 2 प्रश्न जो आएंगे वो सही होने चाहिए। करंट है इसमें मेजर सेगमेंट। अब तुमको क्या करना है, प्राथमिकताएं सेट करनी है। current affairs को पढ़ लो, साइंस को बेहतर कर लीजिएगा, पॉलिटी बेहतर कर लीजिएगा, हिस्ट्री या इकोनॉमी ज्योग्राफी में एक कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, आप 4 से 5 सब्जेक्ट प्रीलिम्स क्वालिफाई करके निकल जाएंगे। इसीलिए इनको इग्नोर नहीं मानना है, 130 प्लस के आसपास टच करना है, इतने क्वेश्चन को टारगेट सेट करना, राइट। अब बात आती है कि हमें रीडिंग कैसे करनी है। देखिएगा, सबसे बड़ी बात यहां निकल के आती है, बच्चे इस समय अब भूलना स्टार्टिंग कर चुके होंगे, उन्हें डर लग रहा होगा कि मुझे कैसे करना है। तो अब तुम्हें एक्टिव स्टडी करनी है। एक्टिव का मतलब आपको दिमाग से एक्टिव करनी है। जैसे सपोज that कर लीजिएगा, आप यहाँ इसेंशियल पढ़िए, आवश्यक पढ़िएगा जो अब एग्जाम के लिए है, उसके लिए कुछ मत पढ़िएगा। जो आपने नोट्स बनाए हैं उसको रिवीजन करिएगा, पहली बात। दूसरी बात, जो आपने बुक्स में मार्क किया है सिर्फ उसको रिवीजन करिएगा। और तीसरा पॉइंट, घटना चक्र जो पूर्वावलोकन है, चाहे वो history, geography, economy, polity, science या बाकी जो भी हो, उनको सबको पढ़ने का प्रयास ना करें। सबसे जरूरी चीज होता है कि घटना चक्र में अगर साइंस का, इन्वायरमेंटल का, पॉलिटी का और यहाँ पे कह सकते हैं कि जो मॉडर्न हिस्ट्री का, ये साइंस, इन्वायरमेंटल और पॉलिटी और मॉडर्न हिस्ट्री, एंशिएंट मेडाइवल को भी इतना ध्यान मत दीजिएगा। अब चार चीजों के जो आवश्यक हैं, यहां से लगभग कहा जाए सारे क्वेश्चन टक हो जाएंगे। तो इसलिए साइंस की घटना चक्र को और पॉलिटी की और इन्वायरमेंटल की और मॉडर्न हिस्ट्री की घटना चक्र पूर्वावलोकन पढ़ते हैं, उसको विशेषकर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन वहां से टच हो जाते हैं। इसलिए ये करिएगा, ये करिएगा और घटना चक्र को विशेषकर पढ़िएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि भैया थर्टी परसेंट प्रश्न जो है कहां से आते हैं, पीवाईक्यू से आते हैं। इसलिए यूपीपीसीएस आयोग ने जितने भी सत्रह से लेकर बाईस के बीच में जो भी एग्जाम कराया, चाहे आरओ का हो, चाहे एआरओ का हो, चाहे बीओ का हो, चाहे जीआईसी का हो, कोई भी एग्जाम कराया है, उनके पेपर को आपको इग्नोर नहीं मानना है, उनको पढ़ के जाना है। अगर पढ़ के नहीं जाओगे तो क्या होगा, वो प्रीवाईक्यू नहीं बनेंगे और वो तुम उस दौड़ में पीछे हो जाओगे जो सबके पास है वो तुम्हारे पास नहीं। इसलिए जो सबके पास है तुम्हारे पास है, आप दौड़ में चल रहे हो, लेकिन जो तुम्हारे पास है और किसी के पास नहीं, तुम दौड़ में आगे आगे हो जाओगे। इसलिए आपको उस दौड़ में रहने के लिए वो करना ही पड़ेगा जो सबके पास है, राइट। अब तीसरी बात आती है कि अब कितने घंटे पढ़ें, तो भाई अब तुम्हें क्या करना है, घंटे देखने ही नहीं है भाई। यार बीस पच्चीस दिन की तुम नौकरी करते हो, कुछ कहीं ज्वाइन, कहीं कोई प्राइवेट नौकरी करते हो, गवर्नमेंट नौकरी, इससे मैटर नहीं करता। मैटर करता है कि आप क्वालिफाई कर पाओगे नहीं कर पाओगे। इसलिए जितना दम हो सकता है, जितना दम का मतलब है कि तुम जितना तुम अंदर एनर्जी है, चाहे दस घंटे, बारह घंटे, पंद्रह घंटे, इवन मन कर रहा है कि मुझे भैया पांच घंटे सोने के बाद वॉशरूम में भी ध्यान रखना, कुछ ना कुछ मोबाइल पे एक्टिविटीज करनी है, टेस्ट देना, कुछ करना है, करो यार, लेकिन तुम्हें मैक्सिमम टाइम देना है। इसलिए यहां पर कहा जाए तो लगभग दस से बारह घंटे आपको क्या करना पड़ेगा, अब ध्यान देना पड़ेगा। दस से बारह घंटे, बारह घंटे देंगे, बीस दिन में ढाई सौ घंटे के आसपास क्या कर पाएंगे, पढ़ पाएंगे। तो ढाई सौ घंटे को आप कन्वर्ट कर लीजिएगा कि मुझे हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी में क्या करना है। इसलिए ये विशेषकर ध्यान देने का प्रयास करें, राइट। अगला पॉइंट यहां पे आता है, देखो रिवीजन मैंने बता दिया, टॉपिक बता दिए। अब बात करते हैं टेस्ट के बारे में। टेस्ट एक सबसे खतरनाक चीज है, देखिएगा टेस्ट इस समय लगाने का बहुत ज्यादा प्रयास करिएगा। टेस्ट बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे यस लगाए या ना लगाएं, तो मैं कहूंगा लगाइएगा, लेकिन एग्जाम तक मत लगाइएगा। कम से कम यहां पे एक या दो मई के आसपास टेस्ट को लगाना बंद कर दीजिएगा। इसके बाद आप टेस्ट नहीं लगाइएगा। अगर इसके बाद टेस्ट लगाएंगे, नंबर कमाएंगे, डिमोटिवेट हो जाएंगे, जो आपको पता है उसको भूल जाएंगे। यानी आपको दिमाग में रखना है कि जितने टेस्ट लगाने हैं एक से दो मई के बीच तक लगा लीजिएगा, उसके बाद टेस्ट लगाने का प्रयास बिल्कुल भी मत करिएगा। क्यों? क्योंकि नंबर कमाने से क्या होगा, क्योंकि जो टेस्ट में क्वेश्चन आ रहे हैं वो एग्जाम में नहीं आ रहे। वो तो सिर्फ इसलिए टेस्ट लगा रहे हो आप कि आप रिवीजन कर सको, वो टॉपिक को जान सको कि तुम्हारा उस वीक एरिया है या आपका स्ट्रॉन्ग एरिया है। इसलिए टेस्ट लगाइए, लेकिन कितने लगाएं तो आप ये मान के चले कि अब वन डे, वन डे में वन टेस्ट तो आप लगना चाहिए, राइट।
वन डे में वन टेस्ट तो लगना चाहिए, जिससे कि 10 से 15 टेस्ट आप लोग लगा पाओ। तो 10 से 12, 10 से 15 टेस्ट लगाने से क्या होगा कि आप अगर एक टेस्ट में 150 प्रश्न आते हैं तो 150 में 10 टेस्टों में आप कम से कम 1500 प्रश्नों का अभ्यास कर पाएंगे। तो इसलिए अब टेस्ट लगाना बहुत जरूरी है। और टेस्ट के बाद बहुत सारे बच्चे यही गलती करते हैं कि टेस्ट लगाने के बाद जो वहां दे रखी व्याख्या उसको पढ़ के आगे निकल जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। आप ये देखो कि आपने अगर 150 प्रश्नों में से आपने 80 क्वेश्चन सही करे या 100 क्वेश्चन सही करे पर 50 क्वेश्चन सही नहीं कर पाते हो, तो 50 क्वेश्चन के टॉपिक लिखिएगा और टॉपिक लिखने के बाद उस टॉपिक को पूरा रिवाइज करिएगा। उसमें देखो कि यार मुझे अगर तुमने पॉलिटी में राइट्स से क्वेश्चन गलत हो रहा है तो राइट्स में किस पार्ट से गलत हो रहा है, आर्टिकल 17 से गलत हो रहा है, आर्टिकल 24 से गलत हो रहा है, उसको मार्क करो, उसको फिर पढ़ो जाके नोट्स में या बाकी जो तुमने चीजें पढ़ी है वहां से पढ़िएगा। इससे क्या होगा, आप एक्टिव पैसिव लर्निंग कर पाओगे, यानी आप रिकॉल कर पाओगे। उसके बाद प्रैक्टिस करने का एक ही तरीका है, मान लीजिएगा तुम पॉलिटी को लेके बैठे हो, तुमको पता है भाई ड्यूटी मुझे पता है, ड्यूटी को पढ़ना भी नहीं, पढ़ना भी नहीं, क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करना है। तुमको ज्ञाता नहीं बनना है कि हम इसको बार बार पढ़ के 20 बार पढ़ के सफल हो पाए थे, नहीं, ऐसा नहीं करना है। आपको अगर पॉलिटी में ड्यूटीज पता है तो ड्यूटीज को बिल्कुल भी नहीं छूना है, राइट्स पता है उसको छूना नहीं है, जो नहीं पता है उसको लिखो और उसको कंपाइलेशन करने का प्रयास करिए कि एक पेपर ले लीजिएगा ए फोर का, उसमें नोट डाउन कर चले जाइएगा, हाँ ये ये नहीं पता था, इसको दोबारा रिवाइज करना है मुझे। ऐसा करने से क्या होगा, रिवीजन भी कर पाओगे, टेस्ट भी दे पाओगे, लेकिन टेस्ट को 1 से 2 मई के बाद नहीं देना है, ये बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए, राइट। तो आइएगा, यहां से ये हो गया और उसके बाद पीवाई की हो चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पे csat की, लास्ट पॉइंट के आपके बारे में बोला हूं, csat के बारे में देखिएगा, ये गंभीर विषय है। csat के बारे में जो डर है आपका, जो फोबिया है, इसे खत्म करने के लिए आपके पास एक ही रास्ता है। एट थर्टी, एट थर्टी पे सुबह मॉर्निंग में मैं लाइव आता हूं पर डे 1 आवर के लिए। कुछ मत करिएगा, 10 से 12 दिन मेरे साथ लाइव क्लास देख लीजिएगा। तो मैं आपके सामने कुछ ऐसे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां पर देखो 20% सिलेबस से csat में 80% प्रश्न आते हैं और 80% सिलेबस से 20% प्रश्न आते हैं। अगर हम 20% सिलेबस को कर लें तो यहाँ पे 80% क्वेश्चन करने में क्या हो जाएंगे, हम सफल हो जाएंगे। इसलिए आप इसको ज्वाइन कर सकते हो और साथ में लास्ट के 5 ईयर के क्वेश्चनों को टैकल कर लीजिएगा, आप आराम से क्वालिफाई कर जाओगे। कुछ ऐसे पैरामीटर्स होते हैं पैसेज निकालने के, भाई कोडिंग कैसे करते हैं, अगर स्मॉल पैसेज आएगा तो उसमें पहले क्वेश्चन को पढ़ें या पैसेज को पढ़ें, ये बड़ा गंभीर विषय बन जाता है। अगर बिग पैसेज आएगा तो उसमें पहले किसको पढ़ें, ये भी एक विषय बन जाता है। ये सारी बातें मैं आपसे यहाँ करूंगा। मैथ्स में कुछ important topic, percentage, profit loss, discount, कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो आपके लिए बहुत जरूरी है, जिसमें कुछ पैरामीटर्स जान जाएंगे करने का तरीका तो प्रश्न आराम से सॉल्यूशन हो जाएंगे। रीजनिंग में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आपको पढ़ने चाहिए, बाकी तो डायरेक्शन टॉपिक है या बाकी जो यहाँ सिलोजिज्म है, कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जो आदमी खुद भी कर लेता है। तो कुछ आपको यहाँ पे 20% सिलेबस पे कवर करना, जिसमें से 20 में 10% तो आपको पता ही होता है भाई, बेसिक बात है, नंबर सीरीज से क्वेश्चन आएगा कोई भी इंसान कर लेगा भाई, 2 के बाद 4 लिखा तो 6 ही आएगा आगे। तो नंबर सीरीज है या कोडिंग डिकोडिंग है या ऐसे कुछ टॉपिक हो जिन्हें तुम खुद कर सकते हो, तो तुम, तुम्हें क्या करना है, यहाँ 20% सिलेबस को मार्क करना है, ये बहुत जरूरी है, राइट। तो ये रही आज की चर्चा। एक बार कमेंट करिए कैसी लगी चर्चा। दूसरी बात आपको बता दूं, मैं टेलीग्राम चैनल, अ, जो लिंक जो है नीचे दिया गया उस पर आप लिंक हो जाइएगा। मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको लास्ट मोमेंट पर रिवीजन करना है उनकी लिस्ट में यहाँ प्रोवाइड करा दूंगा। तब तक आप दोस्तों बने रहिएगा। All the best, love you all, bye bye, take care.